अंग्रेजी में इन्हें कैसे कहें? जैसे बोलने में कुछ नहीं जाता, हंसने में कुछ नहीं जाता, सीखने में कुछ नहीं जाता, रोने में कुछ नहीं जाता एंड मोर। गाइज, इस तरह के सेंटेंसेस को हम डेली यूज में बोलते हैं। ये सेंटेंस काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इन्हें सीखकर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल को और ज़्यादा इंप्रूव कर पाएंगे। आप डेली बोलचाल में इन सेंटेंसेस का यूजेस करें ताकि आप English को और ज़्यादा परफेक्ट बना पाएँ। तो चलिए गाइस, बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। Let's get started. Guys, सबसे पहले हम सीखेंगे Structure के बारे में। Structure सीखकर आप किसी भी प्रकार के सेंटेंसेस को बना सकते हैं। Structure है, सबसे पहले हम लिखेंगे nothing goes to plus verb की first form. Nothing goes to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। बोलने में कुछ नहीं जाता, इससे हम बोलेंगे nothing goes to speak. Nothing goes to speak. यहाँ पर बोलने में कुछ नहीं जाता, इसे हम कहेंगे nothing goes to plus verb की फर्स्ट फॉर्म स्पीक। बोलने में कुछ नहीं जाता, नथिंग गोज टू स्पीक। हंसने में कुछ नहीं जाता, इसे हम English में बोलेंगे nothing goes to laugh. Nothing goes to laugh. हंसने में कुछ नहीं जाता, nothing goes to laugh. Next example है रोने में कुछ नहीं जाता, इसकी English होगी nothing goes to cry. Nothing goes to cry. रोने में कुछ नहीं जाता, नथिंग गोज टू क्राई। ऐसे सेंटेंसेस आप डेली बोलें जिससे आपकी English और ज़्यादा इंप्रूव होगी। और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा। नेक्स्ट है सीखने में कुछ नहीं जाता, इससे बोलेंगे nothing goes to learn. Nothing goes to learn. आप किसी को भी बोल सकते हो nothing goes to learn means सीखने में कुछ नहीं जाता। दौड़ने में कुछ नहीं जाता, नथिंग गोज टू रन। दौड़ने में कुछ नहीं जाता, इससे हम बोलेंगे नथिंग गोज टू रन। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट है फॉर प्रैक्टिस, देखने में कुछ नहीं जाता। इसका आंसर आपको कमेंट में लिखना है। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग था, अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, वंदे मातरम।